नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। एक बार फिर से हम आए हैं रिलीफ कमिश्नर ऑफिस के बाहर, 276 दिन, और इसलिए कि अपनी जान के लिए जान की दुहाई दे रहे हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री जी भी कहते हैं जान है तो जहान है। आज उसी के लिए इस समय आप जो दृश्य देख रहे हैं, पिछले 276 दिन से ये लोग कह रहे हैं कि जान बचाएं या नौकरी बचाएं। एक असमंजस की स्थिति है कि आखिर करें तो क्या करें, आगे खाई पीछे कुआं। तो अगर कहीं भी जाते हैं नुकसान तो इन लोगों का होता है। और सबसे बड़ी बात, जो आंकड़े हमारे पास आ रहे हैं कि 30% यानी 30% लोगों ने ज्वाइन किया, वो भी मजबूरी में। तो क्या भगवान ना करे कल उनके साथ कोई मिसहैपनिंग होती है, उसकी जिम्मेदारी एलजी एडमिनिस्ट्रेशन लेगी, यहाँ की सरकार लेगी? ये बड़ा सवाल रहता है हमेशा। यानी आप बड़ी बड़ी बातें तो करते हैं, आप कहते हैं इन्हें सेफ जोन में रखेंगे, उसके बावजूद भी लगातार टारगेट किलिंग का सिलसिला जारी है और कितनी जाने जाएंगी तब सरकार जल्दी जल्दी कोई ना कोई फैसला करेगी। फिलहाल इनका एक ही जो नारा है, ओनली वन सोल्यूशन, रिलोकेशन। चलिए जानते हैं इनसे, क्या कहेंगे जी, फिर से हम आपके पास आए हैं क्योंकि एक विडंबना की स्थिति बन चुकी है। हम आपकी परेशानी को भी समझते हैं। एक तरफ सबसे बड़ा त्यौहार आ रहा है शिवरात्रि का, पूरे देश में मनाया जाता है और आप लोग भी बड़े हर्षोल्लास से मनाते हैं। तनख्वाहें आप लोगों की बंद है, जान की परेशानी आपको बनी, आप समझ नहीं आ रहा करें तो क्या करें।
देखिए, ये डे वन से सच्चाई पे चलता हुआ प्रोटेस्ट है और इस प्रोटेस्ट पे जो इस प्रोटेस्ट को चला रहा है वो है महादेव। फरवरी परसों शिवरात्रि आ रही है, महाशिवरात्रि।
जी।
महादेव इसका फैसला उस दिन करेंगे। शिवरात्रि तो हम मना लेंगे, कैसे हमें मनानी है। हम सच्चे सच्चे हैं, हमारे साथ इंसाफ होगा। हम गलत है, हमारे साथ उसकी सजा हमें मिलेगी, लेकिन ये महादेव के हाथ में है और हमें पूरा फेथ है उनके, उनके भक्त हैं हम लोग। रही बात, आपने कहा कुछ employees ने ज्वाइन किया, ज्वाइन और रिजम्पशंस में भी ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अगर कोई ज्वाइन कर रहा है, आप उसकी मजबूरी को समझ लीजिए। गुड गवर्नेंस होती है कि जब आप किसी को ले जाते हैं, उसका मन तो जानिए वो खुश है या नहीं। ऐसी शादी क्यों करवा रहे हैं जिसका उसका मन ही नहीं करवाने का, जबरदस्ती करवा के आप उसको दिखा क्या रहे हैं,
जबरदस्ती लामा फेरे पढ़ा के बैठा रहे हैं,
करना क्या चाह रहे हैं? गुड गवर्नेंस उसे नहीं कहते। आप उसका मन समझ लीजिए। हम भी यही कह रहे हैं, हम आपके खिलाफ किसी नेशनल पॉलिसी के खिलाफ नहीं है। आप हमारे साथ बात कीजिए, हमारे पेरेंट्स आए हुए यहाँ पे, आप रिहेबिलिटेशन की बात करते हैं, मेरे को पूरी जिंदगी देनी है वहाँ पे, मेरे बच्चे को पढ़ना है वहाँ पे। अगर ये रिहेबिलिटेशन एक अच्छा पॉलिसी, एक अच्छा प्लान है, 4000 लोगों को आपने रिहेबिलिटेट किया सो कॉल्ड, जो होना नहीं चाहिए। 4 लाख फैमिलीज बाहर आई थी उस टाइम पे, 4000 को रिहेबिलिटेट किया। आपको लगता है एक पहल है, लेकिन ये पहल आपकी रुकनी नहीं चाहिए। लेकिन इस पहल में आपको एक ऐसी कंक्रीट पॉलिसीज लानी चाहिए जिससे ये एम्प्लॉय सेफ हो। आप किसे रिहेबिलिटेशन कहते हैं? रिहेबिलिटेशन करते हैं, हमने किसी को कहीं पे बसा दिया, अब ये वहां पे खुश है। मेरा ना त्योहार मैं मना पाता हूँ वहां पे, आप पूछ लीजिए हम त्योहार कहाँ मनाते हैं, हम लोग वहाँ मरते हैं, हमारी डेड बॉडी यहाँ पे आती है, हम अपने रिचुअल राइट्स कुछ कर नहीं पा रहे, तो आप इसे रिहेबिलिटेशन कहेंगे या एक एक तरीके से ये कह सकते हैं कि आपकी पोस्टिंग वहाँ पे है, बस आप सिर्फ पोस्टिंग ही मानते हैं। ये कैसा आप क्लेम करते हैं फिर रिहेबिलिटेशन? ये रिहेबिलिटेशन नहीं है। अब हम आपको कहते हैं सॉल्यूशन क्या है कि इन केस इन केस आप चाहते हो, आप पहल करना चाहते हो बसाने की, ठीक है, चलिए पहल उसे करते रहिए, हम सपोर्ट में करेंगे आपको। लेकिन आज के हालात आप देखिए, पिछले डेढ़ साल के ट्रेंड में एक किलिंग के बाद ये क्वेश्चंस हमारे नहीं उठते। ये बाईस किलिंग ऐसी टारगेट हुई जहां पे आइडेंटिटी कार्ड देख के मारा जाता है। कहीं ना कहीं लोगों को ये समझना पड़ेगा कि अगर हमारे एसेट्स है वहां पे, हमारी जमीन, ज़राअत, बाग है, उसके बाद मेरा मन नहीं करता है जाने का, ऐसी क्या वजह है मेरा मन नहीं करता, मेरे अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं आता कि मैं वहां पे जा पाऊँ, ऐसी क्या वजह है? अब आप कहते हैं कुछ लोगों ने ज्वाइन किया, उनकी तरफ देखिए, वो लोग रिस्क पे हैं। आप कहते हैं उनकी तरफ देखिए, मैं कहता हूं मैं बीमार हूं, वो ठीक, अगर आप घोषित करते हैं, लेकिन हम बीमार हैं। आप बीमार को ये नहीं कह सकते तो बीमार क्यों है, तू ठीक हो जा, वो ठीक है, फिर आपको अस्पताल कल बंद कर देने चाहिए, क्योंकि डॉक्टर और पेशेंट को बोले तू बीमार क्यों होते बाहर, ठीक है वो पेशेंट, वो ठीक नहीं है। आप हमारा दर्द समझ लीजिए, उस पर सॉल्यूशन दीजिए, वो उम्मीद है, उसे कहते हैं गुड गवर्नेंस। इग्नोरेंस में we are leading to the massacres. हमें डर है आगे किलिंग्स होएगी, क्योंकि ये डर तब डेवलप हुआ जब किलिंग्स बहुत ज्यादा बढ़ती रही। थ्रेट लेटर्स पे आप स्पेसिफिकली नाम नहीं देखते हमारा, आपने क्या पहल की कि आपने इन पे रोक लगाई? हमें भी तो कहीं कॉन्फिडेंस, या तो एक स्टेटमेंट दे दीजिए, आज शाम को स्टेटमेंट दे दीजिए, आगे से कश्मीर घाटी में किसी भी कश्मीरी पंडित की हत्या नहीं होगी, हमने अपने तंत्रों को सारा टाइट कर दिया, हम कल सुबह जाते हैं, डजंट मैटर आपके इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार है या नहीं है। आपको आपको ये जानना होगा कि यहाँ काफी employees को उनके घर खाली करा दिए गए।
बड़े बड़े दावे तो किए जा रहे हैं, उधर से एलटी एडमिनिस्ट्रेशन ने साफ तौर पर कहा कि रिज्यूम करेंगे ड्यूटी, तभी आपको तनख्वाहें आना था, आपकी तो तनख्वाहें नहीं मिलेगी। पर सरकार का आपको लगता है कि कहीं ना कहीं आपकी तरफ थोड़ा ढीला रवैया है, जो जल्द से जल्द फैसला लेना, आखिर देरी किस चीज़ की, विघ्न क्यों पड़ रहा है कि जो एक रिलोकेशन की आपको जो पॉलिसी वो नहीं आ रही, चाहे आप हो चाहे ऑल जम्मू बेस्ड
सबसे सबसे पहले आपको ये रश्मि जी पता होना चाहिए कि अगर किसी एम्प्लॉय, आप ह्यूमैनिटेरियन चीज समझिए, किसी एम्प्लॉय ने छह महीने उसकी तनख्वाह बंद है, सात महीने तनख्वाह बंद है, उसके बाद उसकी फैमिली हार्डशिप में चलेगी। अब आप कश्मीरी पंडित को जानते हैं, यहाँ पे उसका कोई इतना खास एसेट नहीं है, काम पेशा वाले लोग हैं, सुबह जितना कमाते हैं उतना ही खाते हैं। जिसने छह महीना तनख्वाह सेक्रीफाइस कर दी, बैंक वाले घर तक आ गए, उसके बाद ये कश्मीर नहीं जा रहा है, तो कॉज कहीं पे सीरियस है। इसको आप इग्नोर करेंगे, आप सोचते हैं कि हम दस महीने ले जाएंगे, पंद्रह महीने ले जाएंगे, टूट जाएंगे, उसके बाद जाएंगे, वो आप फिर से मजबूरी एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, गुड गवर्नेंस नहीं है। अब एड्रेस क्यों नहीं हो रही है? एड्रेस ये समझ नहीं आता कि क्यों नहीं होती, इसके बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं।
कुछ पॉजिटिव एस्पेक्ट्स आते हैं, कुछ नेगेटिव। जो पॉजिटिव एस्पेक्ट जैसा बोला जाता है हमें बसाना है वहाँ पे, जब बसाना है तो इस टर्म्स कंडीशंस पे नहीं बसा सकते कि आप मेरे गले में फंदा डालते तो चलिए बसिए, वो मेरी किलिंग्स को लीड करता है। आपको कहीं ना कहीं बलिदान और सुसाइड में फर्क समझ आना चाहिए। एक सुसाइड होता है कि आप गए और मर गए, बलिदान होता है कि चलो 10 मर गए, उसके बाद आपने कुछ अचीव कर लिया। 10 किलिंग्स, 10 शहादत देने के बाद हो चुकी है, आज तक अचीव हुआ कुछ। आपको इसका भी प्रोजेक्शन अगर नहीं है तो आप हमें सुसाइड करने पे अटेम्प्ट कर रही है, और ये अच्छी पॉलिसी नहीं होती जहां पे आप सुसाइड के लिए किसी को मजबूर कर रहे हैं।
इतना बड़ा त्यौहार आ रहा है, किस परेशानी के आलम में आप सब? यानी कि देखिए, घर, हर एक की घर स्थिति हमारी जनता भी समझती है, हम भी समझते हैं, आप भी। किसी के घर में बड़े बुजुर्ग हैं, कितनी बच्चों की फीसें देनी है, घर का खर्च इस तरह इस महंगाई के दौर में, तनख्वाहें के बिना रहना, नौकरी का पता नहीं कब जाएंगे, क्या होगा क्या नहीं होगा, यानी एक असमंजस की स्थिति बनी है। तो क्या कहेंगे एलजी एडमिनिस्ट्रेशन की यहाँ के बड़े बड़े नेताओं से, पिछले 276 दिन से आप यहाँ पर
देखिए मैडम, अगर मेरा दिल जानना चाहते, पर्टिकुलरली मेरा ही, 33 साल के एग्जाइल के बाद जितना ट्रॉमेटिक कंडीशन, जो डिप्रेशन, उसकी जो एंग्जाइटी और उसकी वजह से जो बीमारियां और जो एग्जाइल झेला गया, उसके बाद हमें त्यौहार में भी अब फर्क नहीं लगता। हमारे पिछले चार बड़े त्यौहार चले गए तनख्वाह के बिना, जिसमें दिवाली थी, रक्षाबंधन था, आज़ादी का अमृत महोत्सव था, नवरात्रि थे, करवा चौथ थे, बहुत सारे, गणेश चतुर्थी थी। ये भी एक तरीके से वैसा ही त्यौहार चला जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जब उस टाइम पे फर्क नहीं पड़ा आपको उस टाइम पे भी डिसीजन, क्या दिक्कत है? आपने हमसे बात की क्या? हमसे बात कीजिए, हम बोलते कि यहाँ आप नहीं मान रहे हैं, हम नहीं मान रहे, आपने बात भी नहीं की। आप मिडल वे कहाँ से निकालेंगे जब आप डिस्कशन करेंगे, बात करेंगे? ऐसा कुछ हुआ नहीं।
साहब, आपको हमने पहले दिन से आपको कवर करना शुरू किया, आज आपके वाकई चेहरे में मायूसी, बड़ी ही परेशानी का आलम दिख रहा है, ये कोई दो राय नहीं, आज हम खुद भी देख रहे हैं। शायद सरकार ना देखे, नेताओं को नजर ना आ रहा हो, पर हमें आपके चेहरे की मायूसी, आपके दिल का दर्द साफ आपकी जुबान से बयान
खुद ही को कर बुलंद इतना कि ऊपर वाला तुझसे खुद आके पूछे, बता तेरी रजा कैसी है। वो हमारी हिम्मत है आज की डेट में, हम नहीं हार, हमारी सच्चाई है।
कहेंगे महादेव आपका आशीर्वाद बनाए रखें।
हर हर महादेव।
जी, आ, क्या कहेंगे सुनील पंडिता जी, जिस तरह के हालात आपने देखे, 276 दिन, कहते हैं government is by the people, of the people and for the people, ये हमें भी समझ नहीं आ रहा है कि
कहाँ क्या कहें, क्या ये तो झूठी गवर्नमेंट है। हमारे एलजी साहब इतना झूठ बोलते हैं, मैं कहता हूँ ये जो है ना, टीके की भी जो है कदर नहीं कर रहे हैं। आज भी मैं कल जब जगती आए थे, बोल रहे हैं कि हमने 24 घंटा कश्मीरी पंडितों के लिए दरबार खुला रखा है। मैं इस समय आपको दिखा देता हूँ अपने मोबाइल से कितने मेले मैंने उनको भेजे कि मैं मिलना चाहता हूँ, हम कश्मीरी पंडित आपसे मिलना चाहते हैं। लेकिन उसके बाद जिस हिसाब से कल उन्होंने पूरा नेशनल मीडिया के सामने बताया कि मैंने दरवाजे खुले रखे, सबसे पहले तो वो बहुत बड़ा झूठ बोलते हैं। और दूसरी बात, ये लोग जो है वहाँ पर पिकनिक मनाने नहीं आए यहाँ पर, ये यहाँ पर आए अपनी ज़िंदगी को बचाने के लिए। अगर आज ये 9 महीने से यहाँ पर ये बैठे हैं, सरकार को इस पर जो है कोई ठोस कदम उठाना चाहिए, क्योंकि अगर इस समय बीजेपी अपोजिशन में होती तो वो जो है 100% इन बच्चों के साथ होती है। क्योंकि मुझे लगता है आज वो अपने बच्चे नहीं मान रहे इनको, अगर वो अपोजिशन में होते तो 100% वो इनको अपने बच्चे मानते, क्योंकि उनको अपना सियासी फायदा था। लेकिन आज के डेट में भी, आज तक भी जो है किसी भी अपोजिशन के जो, सॉरी, जो जो रूलिंग पार्टी है, जो बीजेपी के लोग हैं, उन्होंने आज तक भी जो है इस पर जो है डीपली कहीं पर कोई काम नहीं किया। अगर वाकई में उनको दर्द होती थी इस कश्मीरी पंडित कौम की, क्योंकि जिस कश्मीरी पंडित ने उसको लाए इस देश में, कश्मीरी पंडित ने 1990 से लेकर आज तक जो है बीजेपी के नाम पर जो है कहीं पर जो है लाठियां खाई है, मार खाई है। हमने सोचा था कि एक हिंदू पार्टी आएगी, वो जो हमारा कुछ ना कुछ समाधान निकालेगी, लेकिन हिंदू पार्टी आने के बाद भी जो जब हमारी किलिंग होगी कश्मीर में, क्योंकि ये वो लोग हैं जिन्होंने एक ब्रिज बनाया था कश्मीर में, एक जो डिफरेंस हुई थी जो 1990 के बाद जो है 2010 तक जो डिफरेंस हुई थी, उसको जो है क्लोज लाने के लिए। लेकिन अगर सरकार फेल हुई है उसके बाद वो इनको सजा क्यों देगी? अगर वो फेल है तो उनको अपने ऊपर जो है सजा लेना चाहिए था ना, इनको फॉर टाइम बीइंग जो है इनको रिलोकेट करना चाहिए था जब तक वो वहां पर कश्मीर के हालात ठीक करेंगे। क्योंकि ये मामूली सी बात नहीं है, 9 महीने तक जो है बेचारे आज सड़क पर बैठे हैं, बारिश में बैठे हैं, धूप में बैठे हैं, बरसात में बैठे हैं, छोटे छोटे बच्चे इनके साथ होते हैं, उसके बाद जो है सरकार के जो है कान नहीं खुल रहे हैं। अब बहुत बड़ी बात क्या कि आपके माध्यम से मैं रिक्वेस्ट ही करूंगा सरकार से हाथ जोड़ के, क्योंकि अब त्यौहार आ रहा है, शिवरात्रि जो हमारा एक बहुत बड़ा त्यौहार होता है, उस दिन जो है इनकी जो है कहीं ऐसा ना हो कि चूल्हा ना जले, क्योंकि सैलरी इनकी जो है तुरंत रिलीज करना चाहिए, क्योंकि शिवरात्रि एक वो दिन है कि जो हम पूरे साल में जो है मनाते हैं, कि जो हमारा खास त्यौहार होता है। दिवाली हम इतना नहीं मनाते जितना हम शिवरात्रि मनाते हैं, रक्षाबंधन हम इतना नहीं मनाते जितना हम जो है शिवरात्रि मनाते हैं। तो मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ अपने एलजी साहब से, स्पेशली जो है इनकी सैलरी जो है within 4 to 5 days जो है क्या रिलीज होना चाहिए। अगर आप नहीं कर पाएंगे तो हो सकता है मेरे जैसे जवान जो है इनके सामने जो है भूख हड़ताल पे बैठेगा और सरकार को जो है मानना पड़ेगा फिर अपनी गलतियां, क्योंकि गलती वो करे और सजा हम भुगते हैं। हम मरने के लिए जो है कश्मीर में नहीं गए, ये ये वहां पर सर्वाइवल के लिए गए थे, अपनी जिंदगी को जो है वहां पर बेचने के लिए नहीं गए थे। बस इतना ही कहना।
धन्यवाद। इस समय हमने देखा PM पैकेज employees की तरफ से जो आज इनका दुख दर्द था, जो दिल का दर्द था, जुबान के माध्यम से आप तक लाने का जरूर हमने प्रयास किया है। और कितने दिन, यानी 276 दिन, इनका कहना आज भी हम सरकार के एलजी एडमिनिस्ट्रेशन के आदेश को मानने के लिए तैयार हैं। सिर्फ एक लिखित में एलजी एडमिनिस्ट्रेशन जिम्मेदारी ले कि आप लोगों में से किसी की भी जान नहीं जाएगी, तो ये आज ही ड्यूटी रिज्यूम करने के लिए तैयार है। यानी एक तरफ प्रधानमंत्री जी ने कोरोना काल में कहा था जान है तो जहान है, घरों के अंदर रहिए, बाहर मत निकलिए, गैदरिंग्स में मत जाइए, अपने आप को बचाइए। तो आज भी ये लोग वही कर रहे हैं। एक कोरोना काल था, वो नेचुरली कैलेमिटी था, और ये था कि जो उग्रवाद का है, तो खुद सोचिए दोनों में अंतर क्यों? जब आपने कहा था घर में बैठिए, बाहर मत निकलिए कि जान को खतरा है, तो यहाँ पर भी तो सर जानें बचाने के लिए लोग इस समय प्रदर्शन पर बैठे हैं। तो क्या लगता है उस समय लोगों की जानें जरूरी थी, तो ये इन लोगों की जानें जरूरी नहीं है? ये आप पर निर्भर है एलजी एडमिनिस्ट्रेशन से। ये जरूर हम गुहार लगाएंगे कि आज ये लोग पिछले दो दिन से एक मेंटल ट्रॉमा से गुजर रहे हैं। इनकी असमंजस की स्थिति है। आखिर नौकरी बचाए तो जान बचाए, आखिर जाए तो जाए कहाँ, किसे अपनी गुहार सुनाए। कहीं ना कहीं हम जरूर उम्मीद करते हैं एलजी एडमिनिस्ट्रेशन जल्दी इनके लिए कोई ना कोई रिलोकेशन की स्कीम लाएगी, ताकि अपने आप पर जो इनका विश्वास है आप पर बना रहे और कहीं ना कहीं कहे कि इनके, इनके चेहरों पर भी खुशी आए। चलिए, आने वाला शिवरात्रि का त्यौहार है, मे बी शिवरात्रि से पहले पहले महादेव कोई कृपा करे तो इन तक कोई खुशखबरी आए। अपने कमेंट, अपने सुझाव हमें जरूर दीजिए। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए ऐसे हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।